तुम्हारा मोहग्रस्त होकर अपने कर्तव्य पथ से हट जाना मूर्खता है, क्योंकि इसमें ना तो तुम्हें स्वर्ग की प्राप्ति होगी और ना ही तुम्हारी कीर्ति बढ़ेगी। अगर तुम अपना कल्याण करना चाहते हो तो सभी तरह के उपदेश, सभी धर्मों को छोड़कर मेरी शरण में आ जाओ, मैं तुम्हें मुक्ति प्रदान करूंगा। मित्रों, यह कहानी स्वर्ग और नर्क की कहानी है, ध्यान से सुने। मित्रों, एक गांव में एक महात्मा रहते थे। महात्मा का काम लोगों को उपदेश देना था। उसी गांव में एक नाचने वाली रहती थी। वह लोगों के सामने नाचकर उनका मन बहलाती थी। एक दिन गांव में कुदरत का ऐसा प्रकोप हुआ जिसमें नाचने वाली और महात्मा दोनों की मौत हो जाती है। मौत के बाद दोनों को यमपुरी ले जाया जाता है। इनके कर्मों और उसके पीछे छिपी भावनाओं के हिसाब से स्वर्ग या नरक भेजने की बात होती है। महात्मा सोच रहे थे, मुझे तो स्वर्ग ही मिलेगा, जबकि नाचने वाली सिर्फ फैसले का इंतजार कर रही थी। तभी फैसला सुनाया जाता है, नाचने वाली को स्वर्ग और महात्मा को नरक में जाना है। यह फैसला सुनते ही महात्मा क्रोध भाव से चिल्लाते हुए बोले, यह कैसा न्याय है महाराज? मैंने अपनी सारी जिंदगी उपदेश में बिता दी और मुझे नरक मिल रहा है, जबकि यह नाचने वाली लोगों को रिझाती रही और इसे स्वर्ग दिया जा रहा है। मेरे साथ ऐसा अन्याय क्यों हो रहा है? शांत भाव से यमराज ने महात्मा को उत्तर दिया, ये नाचने वाली पेट भरने के लिए नाचती जरूर थी, पर इसके मन की यही भावना थी, अपनी कला ईश्वर के चरणों में समर्पित कर रही हूँ, जबकि तुम लोगों को ज्ञान उपदेश देते हुए यह सोचा करते थे कि काश मुझे भी नाचने वाली का नाच देखने को मिल जाए। तुम ईश्वर के महत्वपूर्ण संदेश को भूल गए। इंसान के कर्म से अधिक कर्म के पीछे की भावनाएं महत्व रखती हैं। भावनाओं के हिसाब से ही तुम्हें नरक में जाना है। मित्रों, हम कोई भी काम करें, हमारी उस काम के प्रति नियत साफ होनी चाहिए। अगर हमारी नियत साफ नहीं है तो वह काम पुण्य की जगह हमें पाप का भागी बना देता है। मित्रों, अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।